नमस्कार। रविन्द्रनाथ टैगोर की स्टोरी Kabuliwala मैं पहले डिटेल में अपलोड कर चुकी हूँ और आपने देखी भी होगी। आज की इस वीडियो में Kabuliwala और रविन्द्रनाथ टैगोर और साथ ही Kabuliwala जो फिल्म बनी है उस पर कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, Kabuliwala is a, तो शॉर्ट स्टोरी है, आपने पढ़ी हुई है। Kabuliwala was first published in, तो Kabuliwala कहानी सबसे पहले प्रकाशित हुई थी अट्ठारह सौ बानवे में। थर्ड क्वेश्चन देखिए, Kabuliwala was originally written in, तो Kabuliwala जो कहानी है वो मूलतः बंगाली भाषा में लिखी हुई थी। Who translated the story into English in 1910, तो 1910 में ये कहानी इंग्लिश में किसने ट्रांसलेट की? बुक में जो आंसर दे रखा है वो आ, ये मार्गरेट नोबल दे रखा है ए, लेकिन ये गलत जवाब है, सही जवाब है प्रोफेसर शेखावत, तो याद रखिएगा इसको। फिर देखिए fifth question, the child in the story is named, तो जो बच्ची है इस कहानी में उसका नाम मिनी है। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, the narrator of the story is, तो इस कहानी को जो सुनाने वाले हैं नरेटर वो हैं मिनी के पिताजी, वो खुद एक नॉवेल लिख रहे हैं। फिर देखिए the story is narrated from, तो जो कहानी का वर्णन है, सुनाई गई है ये कहानी first person point of view से सुनाई गई है। Next question eighth, the name of Mini's mother is, तो मिनी की माँ का नाम रमा है। फिर नेक्स्ट देखिए, who is Kabuliwala's daughter, तो Kabuliwala की बेटी का नाम यहाँ जो ऑप्शंस हैं उसमें अमीना दे रखा है और अमीना को ही जो आंसर है वो भी इन्होंने अमीना नहीं, आंसर सी दे रखा है अमीना। तो अगर आप फिल्म देखते हैं बलराज साहनी वाली, तो वहाँ बलराज साहनी की बेटी का नाम अमीना है, लेकिन जब आप कहानी पढ़ते हैं तो कहानी में उनकी बेटी का नाम अमीना नहीं है, है ना, पार्वती है। ये देखिए, वैसे तो मैंने कहानी पूरी अपलोड की है, अगर आपने वो वीडियो देखा है तो आपको याद होगा, लेकिन अगर नहीं देखा है तो मैं आपको यहाँ वो स्टोरी का पार्ट दिखा देती हूँ। The impression of the hand of his little Parvati in her distant mountain home reminded me of my own little Mini, है ना। तो ये जो Kabuliwala है वो अपनी बेटी के हाथों का निशान और उसकी बेटी का नाम यहाँ पर पार्वती दिया हुआ है, वो अपने साथ रखता था अपनी जेब में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Kabuliwala मीन्स, तो Kabuliwala का मतलब है a person from Kabul Afghanistan. तो अफगानिस्तान का बंदा, काबुल का रहने वाला, अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है, तो काबुल का जो व्यक्ति है वो Kabuliwala हुआ। इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, what does Kabuliwala sell, Kabuliwala बेचता क्या है? ड्राई फ्रूट्स बेचता है, वो मेवे बेचता है। The narrator of the story is, तो जो नरेटर है इस कहानी के जो वर्णन करता है मिनी के पिताजी हैं और वो एक ऑथर हैं और इस वक्त एक नॉवल लिख रहे हैं। The story takes place in, तो जो कहानी है वो कलकत्ता में घटित होती है। The story was made into Hindi film in, तो इस पर फ़िल्में तो चार <clears throat> चार पाँच बनी हैं, एक तो अभी 2023 में ही बनी है मिथुन चक्रवर्ती की। लेकिन आपके सिलेबस में जो फ़िल्म है वो 1961 की है है ना? The film was directed by तो इस फ़िल्म के डायरेक्टर हेमेन गुप्ता थे और बिमल रॉय प्रोड्यूसर थे। कहीं कहीं बिमल रॉय को डायरेक्टर दिया हुआ है बुक्स में तो वो गलत है है ना? बिमल रॉय प्रोड्यूसर थे, डायरेक्टर हेमेन गुप्ता थे। फिर देखिए the title of the film is तो फ़िल्म का नाम भी Kabuliwala है। Who played the role of Kabuliwala तो Kabuliwala का जो किरदार है वो बलराज साहनी ने निभाया है। फिर who played mini तो मिनी का किरदार जिन्होंने निभाया है वो सोनू है। फिर who played Amina Amina का किरदार बेबी फरीदा ने निभाया है तो वो फ़िल्म में तो उस, उनका नाम अमीना ही है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि कहानी में पार्वती दिया हुआ है। फिर how old is mini तो जो मिनी है बच्ची वो पाँच साल की है, ये सही जवाब है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, Kabuliwala goes to jail for तो Kabuliwala जेल जाता है किलिंग अ पर्सन, एक व्यक्ति के हत्या के जुर्म में। ये एक दूसरी किताब है, इसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हैं। देखिए, Rabindranath Tagore was born in which year तो रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म अठारह सौ इकसठ में हुआ था। Second question which of the following sisters of Tagore became a novelist तो रविन्द्रनाथ टैगोर की एक बहन थी जिनका नाम स्वर्ण कुमारी था, वो भी एक नॉवलिस्ट थी। फिर देखिए who is refer to as the bard of Bengal तो बार्ड ऑफ़ बंगाल की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर को ही दी जाती है। फिर नेक्स्ट देखिए fourth question who is the first Indian lyricist to win the Nobel Prize in literature तो नोबेल प्राइज नोबेल पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला है। आ, सी सही जवाब है और गीतांजलि के लिए मिला है। फिर देखिए what was the name of R N Tagore's father हालाँकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल तो नहीं है। रविन्द्रनाथ टैगोर के पिता का नाम देवेंद्र नाथ था। Tagore was born at Tagore का जन्म कैलकाटा में हुआ था। फिर which of the following is the name of Tagore's wife Tagore की पत्नी का नाम मृणालिनी देवी था। एट्थ क्वेश्चन देखिए at which age Tagore started writing poems तो आठ वर्ष की अवस्था में उन्होंने कविताएँ लिखना शुरू कर दिया था। Ninth question at which age Tagore release his first poem तो टैगोर ने अपनी पहली कविता जो प्रकाशित की वो सोलह साल की उम्र में की। टैगोर स्यूडोनिम is Tagore का जो स्यूडोनिम है, छद्म नाम होता है, वो भानु सिंह है। The name of Tagore's mother तो टैगोर की माँ का नाम शारदा देवी है। फिर देखिए when did Tagore first publish did जब आता है तो पब्लिश्ड नहीं आता, यहाँ किताबों में ये सभी जगह गलती दे रखी है। When did Tagore first publish his writings under his real name तो अपने वास्तविक नाम से उन्होंने रचनाएँ प्रकाशित की 1877 में। Tagore blank space had died in his early age तो टैगोर की माँ का निधन जल्दी हो गया था, वो एक बच्चे ही थे।
In which year Tagore passed away तो टैगोर की जो मृत्यु है वो 1941 में हुई, सी सही जवाब है। फिर in which month Tagore die तो अगस्त के महीने में उनकी मृत्यु हुई। फिर in for which of the following book Rabindranath Tagore got the Nobel Prize तो ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, गीतांजलि के लिए मिला और उनको 1913 में मिला। ये आ, सवाल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गीतांजलि के लिए मिला, 1913 में मिला नोबेल प्राइज उनको, तो ये ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अठारहवां, the story Kabuliwala is taken from R N Tagore's short story collection. तो रविन्द्रनाथ टैगोर का शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन है, यानी उनकी कहानियों का एक संग्रह है Hungry Stones and other stories, तो वहाँ से ली गई है ये कहानी। Who was Rabindranath Tagore, तो वो कौन थे? एन आर्टिस्ट एंड राइटर, एक कलाकार भी थे, बहुत अच्छे पेंटर भी थे और लेखक तो थे ही। What did Rabindranath Tagore compose, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या लिखा है? इनमें से जो कुछ दिया हुआ है ऑप्शंस, उनमें से इंडिया का नेशनल एंथम लिखा है। साथ में आप ये भी याद रखिएगा कि उन्होंने बांग्लादेश का भी नेशनल एंथम लिखा हुआ है, जो शायद यहाँ सारे क्वेश्चंस में नहीं दिया हुआ, दोनों में से किसी किताब में नहीं दे रखा, लेकिन आपसे पूछा जा सकता है उन्होंने बांग्लादेश का नेशनल एंथम आमार सोनार बांग्ला वो लिखा है। फिर देखिए twenty first question, what is Tagore's most famous collection of poems, तो गीतांजलि उनका सबसे ज़्यादा फेमस कविता संग्रह है, जिसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज भी मिला है। फिर ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन देखिए, how many children did R N Tagore have, तो उनके पाँच बच्चे थे। Who gave Gandhi the title of Mahatma, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा की उपाधि से विभूषित किया। फिर ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, what are some of R N Tagore's other notable works, तो ये जो नाम दे रखे हैं लेकिन यहाँ पर मिसप्रिंट बहुत है, ये गारा नहीं है गोरा है, और ये चाखेर वाली नहीं है चोखेर वाली है। मुझे लगता है कि वो जो टाइपिस्ट हैं उन्होंने गलती से ओ की जगह यहाँ भी ए टाइप कर दिया, यहाँ भी ए टाइप कर दिया, तो गोरा है चोखेर वाली है। शेषेर कविता और तो ऑल ऑफ these, ये सभी हैं उनकी रचनाएं। फिर देखिए, what is the primary issue the author's five year old daughter Mini has created since she learn to speak, यानी क्या इश्यू है जो क्रिएट कर दिया है पाँच साल की बच्ची मिनी ने जब से उसने बोलना सीखा है। She talks excessively without a moment of silence, यानी वो लगातार कुतर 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 <laughs> बोलती ही रहती है, एक पल के लिए शांत नहीं रहती है ना। कुछ बच्चों की आदत होती है लगातार बोलते रहेंगे वो, तो वही मिनी का हल है। How does Mini's mother typically respond to Mini's constant talking, तो मिनी को लगातार बोलने की आदत है तो उसकी माँ कैसे रेस्पॉन्ड करती हैं? She scolds Mini to make her stop talking, तो माँ उसको हमेशा डांटती रहती है कि बोलना बंद करो, कभी चुप भी रहा करो, लेकिन पिताजी नहीं डांटते। अक्सर जो फादर लोग होते हैं वो बेटियों को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और बेटियाँ कितनी भी बदमाशी करें, कितना भी बोलें, फादर लोग उनको नहीं डांटते, मम्मियाँ डांटती हैं। तो उसकी मम्मी डांटती है, फादर नहीं डांटते। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए twenty eighth despite being a busy man working on a novel यानी जो मिनी के पिताजी हैं, जो नरेटर हैं इस कहानी के, वो बहुत व्यस्त आदमी हैं और एक नॉवल लिख रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं। How does the author Mini's father handle her constant talking इसके बावजूद जो मिनी के पिताजी हैं, वो उसके लगातार बोलने को कैसे हैंडल करते हैं? तो he engages in lively discussion with her तो वो बड़ा सजीव डिस्कशन उसके साथ करते हैं, बड़ा सीरियस सा, है ना? जैसे उसकी सारी बातें बड़ी मीनिंगफुल हैं, है ना? वो एक डायलॉग है उसमें कि पापा देखो वो क्रो को क्रो बोलता है है ना? कौ कौए को कौआ बोलता है, जैसे अलग अलग लोग अलग अलग बोलते हैं ना, कौआ होता है, कोई कौआ बोलता है तो वो कहती है तो ऐसी बातें जो बच्चे की होती हैं वो बड़े ध्यान से सुनते हैं पिताजी। What interrupts the author's writing when Mini rushes in one day तो लेखक वो लिख रहे हैं मिनी के पिताजी तो अचानक से क्या इंटरप्शन होता है? एक दिन मिनी दौड़ कर आती है तो सी है जवाब Mini's complaint about the gate keeper तो मिनी आके गेट कीपर की शिकायत करती है। How does Mini describe Bhola's explanation about the rains तो मिनी भोला का जो एक्सप्लेनेशन है बारिश के बारे में उसको कैसे डिस्क्राइब करती है? तो वो क्लेवर बोलती है, हालाँकि भोला उसको ये बोलता है कि बादलों में ना एक हाथी है, वो अपनी सूंड से पानी फैलाता है और जब बारिश होती है तो वो हाथी सूंड से पानी फैलाता है। तो ये डिस्क्रिप्शन भोला देता है उसको। ये देखो चींटी लगातार लिटरेचर पढ़ रही है, तुम लोगों से ज़्यादा तो ये पढ़ रही है देखो। फिर देखो thirty first question, what question does Mini ask her father? अपने पिताजी से क्या सवाल पूछती है Mini, and how does he initially respond, और वो कैसे जवाब देते हैं। What is mother to you, माँ तुम्हारे लिए क्या है, यानी माँ से तुम्हारा क्या रिश्ता है। और ये इन्होंने कहा है कि he ask her to go out and play, तो पिताजी उसे कहते हैं कि तुम बाहर जाओ और खेलो, लेकिन कहानी में वो कोई जवाब नहीं देते, है ना। वहाँ पर डॉट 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 भी लगे हो, हुए हैं, तो हो सकता है कि जो बंगाली भाषा में है कहानी वहाँ पर उन्होंने कहा हो कि तुम बाहर जाओ और खेलो, लेकिन इंग्लिश वर्जन में वहाँ वो कोई जवाब नहीं देते। तो आप जो इंग्लिश वर्जन है वो एक बार पढ़ ज़रूर ले लीजिएगा, आपके पास कहानी हो तो, और अगर नहीं है तो मेरा वीडियो देख लीजिएगा, वो मैंने पूरी अपलोड की हुई है। फिर देखिए थर्टी सेकेंड क्वेश्चन है, where does Mini position herself after her father ask her to go out and play. तो पिताजी जब कहते हैं कि बाहर जाकर खेलो तो मिनी अपने आप को कहाँ रख देती है, है ना, कहाँ बैठ जाती है। तो under his desk in front of a window, तो उनकी डेस्क के नीचे बैठ जाती है खिड़की के सामने।
फिर तैतीसवां सवाल देखिए। What does Mini yell towards the window during her imaginary game तो अपना जो काल्पनिक खेल है, उसके दौरान मिनी खिड़की की तरफ़ क्या कह के चिल्लाती है? काबुली वाला ओ काबुली वाला तो काबुली वाला को देख के वो चिल्लाती है। फिर थर्टी फोर्थ क्वेश्चन देखिए how does the author describe the Kabuliwala's appearance तो काबुली वाला की जो इमेज है, छवि है, वो कैसे डिस्क्राइब की है? ह्यूज एंड हेफ्टी यानी लंबा तगड़ा आदमी है। तो अफगानी होते भी हैं, लंबे तगड़े होते हैं। फिर देखिए, और बलराज साहनी भी <laughs> खुद लंबे तगड़े हैं, उन्होंने जो किरदार निभाया है। फिर देखिए next question what tradition traditional clothing does the Kabuliwala wear तो कौन सी परंपरागत पोशाक काबुलीवाला पहनता है according to the passage passage के अनुसार loose dress and a turban तो ढीला ढाला उनका कुर्ता होता है। अफगान लोग आपने देखे होंगे। तो बलराज साहनी ने जो ड्रेस पहनी रखी है, बहुत ढीला ढाला सा कुर्ता और एक टर्बन है, एक पगड़ी है उनके सिर पर। फिर next question what does the Kabuliwala carry on his back अपनी पीठ पे काबुलीवाला क्या ले जाता है? And what does he hold in one hand और उसके एक हाथ में क्या है? तो उसके पास क्या है? अ थ्रिल और सैक एक मतलब थैला सा है, झोला सा, झोल, झोली होती है। A few boxes of grapes in one hand और एक हाथ में कुछ डिब्बे हैं अंगूरों के। थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन देखिए how does Mini react when she sees the Kabuliwala तो काबुलीवाला को देखकर कैसे प्रतिक्रिया देती है मिनी? She hides वो छिप जाती है फियरिंग डरते हुए the sack carries live children कि उसने अपनी झोली में ज़िंदा बच्चे डाल रखे हैं ना, कि ये बच्चों को उठा ले जाते हैं। हमारे यहाँ भी छोटे छोटे बच्चों को ऐसे ही डराया जाता था, बाबा आएगा, तुमको झोली में डाल ले जाएगा, है ना। तो हम लोग भी बहुत छोटे थे तो डरते थे इसी तरीके से। फिर थर्टी एट्थ क्वेश्चन देखिए what impact does Mini's reaction to the Kabuliwala have on the author's work तो जो मिनी का रिएक्शन है काबुलीवाला के प्रति, वो उसका क्या प्रभाव पड़ता है लेखक के काम पर? तो इसका जवाब है B it prevents him from completing the novel वो अपना उपन्यास पूरा नहीं कर पाते, बीच में ही मिनी उनको डिस्टर्ब कर देती है उपन्यास के बीच में। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखिए how does the Kabuliwala respond to Mini's call and reaction तो काबुलीवाला कैसे प्रत्युत्तर देता है मिनी की आवाज़ का, उसकी प्रतिक्रिया का? He turns around smiles and salutes है ना? वो मुड़ता है, मुस्कुराता है और सैल्यूट करता है। Fortieth question what does the author buy from the Kabuliwala to divert his attention and send him away तो ऑथर काबुलीवाला से क्या खरीदते हैं और उसका ध्यान डाइवर्ट करने के लिए और उसको भेजने के लिए वापस ड्राई फ्रूट्स खरीदते हैं, मेवे खरीदते हैं। What unexpected topic does the author find himself discussing with the Kabuliwala during their conversation तो अपनी बातचीत के दौरान वो काबुलीवाला से कौन सा अनएक्सपेक्टेड टॉपिक डिस्कस करने लगते हैं the Russian and the English यानी रूसी लोगों के बारे में, अंग्रेज़ों के बारे में वो उनका डिस्कशन शुरू हो जाता है। फिर फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन देखिए how does the author feel when it's time for the Kabuliwala to leave तो जब काबुलीवाला चल देता है ऑथर कैसा फील करते हैं? रिलीव्ड उनको राहत महसूस होती है। How does the Kabuliwala try to overcome Mini's fear during their first meeting तो पहली मुलाकात में काबुलीवाला कैसे कोशिश करता है मिनी का डर भगाने के लिए? He calls out to her Kabuliwala Mini को पुकारता है and offers her nuts and raisins तो जो अखरोट हैं राइजन किशमिश को बोलते हैं तो वो सारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो ऑफ़र करता है कि लो बेटा, ये मेवे खा लो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए what surprises the author when he sees Mini and the Kabuliwala sitting in the courtyard chatting after a few days कुछ दिनों के बाद वो मिनी को और काबुलीवाला को आँगन में बैठे हुए, बरामदे में बैठे हुए कह सकते हैं आप आपस में बात करते हुए देखते हैं तो वो क्यों आश्चर्यचकित होते हैं? तो इसका जवाब सी है, Mini and the Kabuliwala have become friends. ये देखकर उन्हें आश्चर्य होता है कि मिनी और काबुलीवाला दोस्त बन चुके हैं, जबकि अभी तो मिनी इतना डरती थी काबुलीवाला को देखकर। फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, how does the Kabuliwala communicate with Mini during their conversations? तो अपनी बातचीत के दौरान काबुलीवाला कैसे कम्युनिकेट करता है मिनी के साथ? इन ब्रोकन बंगाली, टूटी फूटी बंगाली भाषा बोलता है वो। फिर फोर्टी सिक्स क्वेश्चन देखिए, how does the Kabuliwala respond when the author gives him money? तो जब लेखक काबुलीवाला को पैसा देते हैं तो वो कैसे रेस्पॉन्ड करता है? He refuses to take it, वो पैसा लेने से इनकार कर देता है। फिर सैंतालीसवां सवाल देखिए, what standard jokes do Mini and the Kabuliwala exchange regularly? तो कौन से जोक्स हैं, यानी हँसी मजाक है, चुटकुले हैं जो मिनी और काबुलीवाला एक्सचेंज करते हैं अपने रोजाना? Jokes about the contents of the Kabuliwala sack. तो काबुलीवाला की झोली में क्या है, मिनी रोजाना उससे पूछती है और काबुलीवाला कहता है इसमें मैंने हाथी रखा हुआ है। फिर देखिए, what does the author observe when he hears the communication from the streets and rushes out? अच्छा, ये कम्युनिकेशन ही कमोशन है, कमोशन माने शोर होता है। तो जब ऑथर शोर देखता है गली में तो बाहर दौड़ कर आता है और क्या देखता है? The Kabuliwala is being arrested, कि काबुलीवाला को गिरफ्तार किया जा रहा है। फिर देखिए forty ninth question, how does the Kabuliwala appear when the author sees him being dragged away by the police? तो काबुलीवाला कैसा दिख रहा है जब ऑथर उसको देखता है घसीटे जाते हुए, पुलिस उसको घसीट रही है। तो his shirt is blood stained, उसकी शर्ट पर खून के निशान हैं।
पचासवां सवाल देखिए Why is Mini's mother scared regarding Mini's friendship with the Kabuliwala? तो मिनी की माँ क्यों डरी रहती है? मिनी की जो दोस्ती है काबुलीवाला से उसके संबंध में। She believes the Kabuliwala will kidnap Mini. तो माँ को हमेशा डर रहता है कि ये काबुलीवाला किसी दिन मिनी को उठा ले जाएगा। फिर what is the name of peddler Kabuliwala? इस काबुलीवाला का नाम क्या है? अब देखिए फिल्म में रहमत है, विकीपीडिया पर भी रहमत दिया हुआ है, लेकिन जो अभी मैंने आपको इंग्लिश वर्जन दिखाया इस कहानी का, और इंग्लिश वर्जन भी किसी सिंपल पब्लिकेशन का नहीं है, ये देखिए मैकमिलन का है और मेरे पास ये सेलेक्टेड शॉर्ट स्टोरीज मैकमिलन का बहुत पुरानी बहुत पुरानी किताब है। तो यहाँ पर उसका नाम रहमान दिया हुआ है इस वर्जन में। तो अब आपके एग्ज़ाम में अगर आएगा, और यहाँ <laughs> बुक में तो ना रहमत दे रखा है और ना रहमुन दे रखा है, अब्दुल रहमान दे रखा है ना, बी ऑप्शन दिया हुआ है आंसर में अब्दुल रहमान करके। तो मेरे हिसाब से जब आएगा आपके एग्ज़ाम में तो इन तीनों में से कोई एक नाम होगा, है ना, तीनों एक साथ नहीं आएँगे, कोई एक ही आएगा। जैसे अब यहाँ ही देखिए, अब्दुल करीम आया है, अब्दुल रशीद आया है, अब्दुल रहीम आया है और चौथा अब्दुल रहमान आया है। तो अब्दुल रहमान आए या रहमोन आए या रहमत आए, है ना, तीनों में से कोई भी आए आपको उसे मार्क करना है। फिर नेक्स्ट देखिए, what is the name of the native place of Kabuliwala? तो काबुलीवाला का जो नेटिव प्लेस है, जहाँ का वो रहने वाला है, मूल निवासी है, वो काबुल का रहने वाला है। सी है जवाब। तिरपनवा क्वेश्चन देखिए, what was the name of the daughter of the narrator? तो नरेटर की बेटी का नाम मिनी है, पहले ही जानते हैं आप। What was the name of the daughter of Kabuliwala? तो काबुलीवाला की बेटी का नाम यहाँ तो पार्वती ही दिया हुआ है, और जो बुक मैंने इंग्लिश वर्जन आपको दिखाया वहाँ पे पार्वती है, ये यूवी वाला वी नहीं है, ए बी वाला बी है, है ना, पार्वती। तो इस बुक में तो पार्वती ही दिया हुआ है, अमीना नहीं दिया हुआ। दूसरी बुक में अमीना दे रखा था जो कि फिल्म में नाम था। फिर देखिए, what was the age of Mini at the time of writing the story? तो पाँच साल की है, ये आप पहले ही देख चुके हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what Mini's mother thinks about Kabuliwala? तो का, उन, उसकी माँ सोचती है कि काबुलीवाला किडनैपर है, सी सही जवाब है। How many years imprisonment was conferred on the Kabuliwala? तो काबुलीवाला को कितने साल कैद की सजा मिली? आठ साल कैद की सजा मिली। फिर 58 क्वेश्चन नंबर देखिए, how many rupees were offered to Kabuliwala by the author for going back to Kabul? तो काबुल जाने के लिए आ, कितने रुपए ऑफर किए गए थे? वहाँ पर एक बैंक नोट लिखा हुआ है, जो इंग्लिश वर्जन मैंने पढ़ाया है और वीडियो अगर आपने देखी हो तो उसमें लिखा हुआ कि उन्होंने एक बैंक नोट दिया। तो उस वक्त <clears throat> मुझे लगता है कि सौ रुपये का ही नोट होगा, हालाँकि वहाँ मेंशन नहीं किया गया है और यहाँ बुक में सौ रुपये का नोट ये दिखाया गया है।
फिर देखिए fifty ninth question what celebrations were going on in the house of the writer of the story Kabuliwala? तो क्या सेलिब्रेशन चल रहा है घर में काबुलीवाला कहानी में? वेडिंग यानी शादी की तैयारियाँ चल रही हैं। तो मिनी की शादी है। फिर देखिए sixtieth how the short story Kabuliwala is narrated by Rabindranath Tagore. तो ये फ़र्स्ट पर्सन में नरेट की गई है, ज़रूर याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In which year director Hemen Gupta was born तो डायरेक्टर हेमेन गुप्ता का जन्म 1914 में हुआ था 21 मार्च को। Who is Hemen Gupta? वो इंडियन डायरेक्टर हैं जिन्होंने इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया है काबुलीवाला को। In which year Hemen Gupta started his film career तो उन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में अपना फ़िल्म कैरियर शुरू किया। Which year Hemen Gupta film Kabuliwala release तो ये जो फ़िल्म है, जो आपके सिलेबस में है, वो 1961 में रिलीज़ हुई। पैंसठवां सवाल देखिए when was Hemen Gupta born तो ये आप पहले ही देख चुके हैं 21 मार्च 1914 को। What was the name of Hemen Gupta's father उनके पिता का नाम पूर्णानंद गुप्ता था। Hemen Gupta was actively involve in तो नेशनल रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट में वो बाकायदा शामिल हुए थे ब्रिटिश रूल के दौरान, जो इंडिया का फ्रीडम स्ट्रगल था, जेल भी गए थे। Hemen Gupta spent his jail terms at तो इन सारी जेलों में वो रहे थे, है ना, हिजली जेल में, बक्सर जेल में, देवली जेल में तो ऑल ऑफ़ these आएगा। Kabuliwala story focuses on relationship between तो काबुलीवाला जो कहानी है वो पिता पुत्री के संबंधों पर आधारित है, तो फादर डॉटर आएगा। फिर सत्तरवां सवाल देखिए, seventieth question, story also explores people's responses to the unknown and peculiar, यानी लोग अज्ञात और जो अजीब सा होता है, अलग होता है अपने से, उसके प्रति कैसे रेस्पॉन्ड करते हैं, है ना। जैसे हम इंडियंस हैं तो हम सारे इंडियंस देखने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन जब कोई अफगानी आता है तो उसकी ड्रेस सेंस अलग होता है, है ना, उसकी पर्सनैलिटी अलग होती है, तो हम कैसे रेस्पॉन्ड करते हैं अननोन और पिक्यूलियर के प्रति, ये भी एक थीम है इस कहानी की। Kabuliwala story is adapted in how many films, तो चार फिल्में बनी हैं, हालाँकि ज़्यादा बनी हैं, जो पांचवी हैं वो यहाँ इन्होंने नहीं इसमें मेंशन की होगी, जो 2023 सॉरी हाँ 2023 में बनी है। मैंने आपको बताया था मिथुन चक्रवर्ती की एक फिल्म है जो पिछले साल आई थी, तो अब यहाँ फोर दे रखा है तो हम फोर ही मार्क करते थे। काबुलीवाला इज़ तो काबुलीवाला बंगाली फिल्म है, नहीं अच्छा काबुलीवाला इज़ 1957 में जो फिल्म बनी थी वो बंगाली भाषा में थी, हाँ ये सही है। और <clears throat> मैंने नीचे मेंशन भी किया हुआ है, वो तपन सिन्हा ने डायरेक्ट की थी 1957 वाली। फिर देखिए in which year Kabuliwala adapted in Hindi, इन्होंने इनको लिखना चाहिए था यहाँ पे, तो movie के फॉर्म में वो हिंदी movie के फॉर्म में 1961 में एडेप्टेशन हुआ और बंगाली movie के फॉर्म में उन्नीस सौ सत्तावन में।
फिर देखिए who played the role of Kabuliwala in the movie तो जो हिंदी वाली movie है, उसमें Kabuliwala का रोल बलराज साहनी ने प्ले किया है। आ, ये मैंने देखिए आपको ये नोट किया हुआ उन्नीस सौ सत्तावन वाली movie बंगाली movie थी और डायरेक्टेड बाय तपन सिन्हा। 2023 वाली बंगाली movie ये भी बंगाली movie है 2023 वाली डायरेक्टेड बाय सुमन घोष है ना? और इसमें Kabuliwala का किरदार मिथुन चक्रवर्ती ने निभाया है। तो इसको भी रखिएगा याद। वैसे तो आएगा नहीं ज़्यादातर तो जो आपके सिलेबस में दे रखा है ज़्यादातर सवाल उसी से पूछे जाएँगे बलराज साहनी वाली movie से। आ, फिर भी एक बार को कोई चांस बन जाए भाई एग्जामिनर के मूड के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता वो आपसे क्या पूछ ले तो इसलिए मैंने ये नोट कर दिया आपके लिए। ठीक है ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूँगी धन्यवाद।